दोस्तों, मैं Ashok Rahi आपका स्वागत करता हूँ। CityLIVE dialogue की सीरीज में आज हमारे साथ हैं विकास और जनसंख्या विशेषज्ञ Dr. Devendra Kothari. आइए हम करते हैं उनसे कुछ बेबाक बातचीत। सत्तर वर्ष हो गए हमें आज़ाद हुए और इन सत्तर सालों में इंतजार, इंतजार और सिर्फ इंतजार, विकास का इंतजार, शिक्षा का इंतजार, रोटी का इंतजार, पानी का इंतजार, न जाने किस किस चीज का इंतजार हम करते रहे। एक पीढ़ी, दो पीढ़ी, तीसरी पीढ़ी आज हमारे सामने है और वो भी कुंठित है। वो सोच रही है कि ये देश में बदलाव कब होगा, किस विकास की बात जो लगातार की जा रही है वो विकास आखिर कब आएगा। आज इसी मुद्दे पर हम बात करने के लिए प्रसिद्ध जनसंख्या विशेषज्ञ Dr. Devendra Kothari से बात करते हैं। डॉक्टर साहब ने बहुत महत्वपूर्ण तरीके से इन विषयों पर चिंतन किया है और उन्होंने अपना एक मॉडल भी तैयार किया है, उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले तो उनसे यही पूछते हैं कि डॉक्टर साहब, आखिर ये इंतजार कब खत्म होगा?
इंतजार कब खत्म होगा अशोक जी, ये एक बहुत बड़ा प्रश्न है। हाँ, इंतजार खत्म हो सकता है यदि अपन कुछ करें। आपने एक बात बहुत अच्छी कही कि सत्तर साल हो गए इंतजार इंतजार। सत्तर साल में हमने काफ़ी काम किया। हम लोग आदमी को, अपने भारतीय को चंद्रमा पे भेजने वाले हैं, आपको मालूम है।
जी हाँ।
हाँ, चंद्रमा पे जाने वाला है, बुलेट ट्रेन बनने वाली है। लेकिन उसके साथ में हिंदुस्तान के अंदर दुनिया के सबसे अधिक अशिक्षित लोग हैं, सबसे अधिक गरीब लोग हैं, सबसे अधिक भूखे लोग हैं। आठवीं क्लास का बच्चा, पचास प्रतिशत आठवीं क्लास का बच्चा सेकंड क्लास की किताब को पढ़ नहीं पाता है। ये स्थिति भी है।
डॉक्टर साहब, ऐसा क्यों हुआ है जबकि हमारे एजुकेशन सिस्टम पर, हमारी और दूसरी योजनाओं पर लाखों करोड़ रुपया खर्च किया गया? आखिर क्या खामी है? क्या इसके लिए हमारे जो भाग्य विधाता हैं, जिन्हें हम अपना नेता कहते हैं, वो जिम्मेदार हैं या जनता जिम्मेदार है?
मैं सोचता हूँ कि जनता जिम्मेदार नहीं है, हमारे नेता लोग जिम्मेदार हैं। हमारे नेता लोगों के पास vision नहीं है।
एक कल्पना होनी चाहिए हम कैसा भारत बनाना चाहते हैं। आप अपने परिवार में देख लीजिए, आप अपने परिवार में सोचते हैं मेरा परिवार ऐसा होना चाहिए, मेरे बच्चे इतने पढ़ने चाहिए, आप सोचते हैं, आप गाइड करते हैं। तो इस तरह नेशन का भी लीडर या उसका पिता उसके पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारे पास vision नहीं है। पंडित जवाहरलाल नेहरू के पास vision था, वह vision था, लेकिन वह vision एक बड़ी लार्ज स्केल की चीज़ों के बारे में था, जैसे आई I T से बनाया जाए, आई I am बनाया जाए, ये बनाया उन्होंने। 1951 के अंदर पहला आई I T बन चुका था हमारे यहाँ पे खड़गपुर में। हमने बड़ी चीज़, पंडित जवाहरलाल नेहरू का vision विशा, विशाल था। हमें ज़रूरत थी छोटी चीज़ों पे जोर देने की, स्मॉल चीज़ों पे जोर देने, जैसे कि प्राइमरी एजुकेशन, प्राइमरी हेल्थ, हम इस पे हमने ध्यान नहीं दिया। सैनिटेशन, वाटर सप्लाई, ये जरूर, ये हमने ध्यान नहीं दिया। यही कारण सत्तर साल के बाद भी हमको हमारा जो पानी पीने का है, सेवेंटी परसेंट पानी दूषित है जो हम पी रहे हैं। और दिल्ली में हवा का साथ क्या हो रहा है तो आपको मालूम आई है, दिल्ली में नहीं पूरे कंट्री में हवा की हालत बहुत ख़राब है। तो हमने ये छोटी छोटी चीज़ों पे जोर नहीं दिया। जिन देशों ने विकास किया उन्होंने ये छोटी छोटी चीज़ों पे जोर दिया और इसी कारण में देश आगे बढ़ पाए हैं। तो मैं सोचता हूँ कि बीज हमारे नेताओं के पास vision की कमी है। आज भी मुझे लगता है कि नेताओं के पास स्पष्ट vision नहीं है, आज की जनरेशन के अंदर भी देखा जाए तो।
डॉक्टर साहब, ये सबसे बड़ी बात हम ये भी देख रहे हैं कि अब तो ऐसा लगता है कि हमारा लोकतंत्र है ये सिर्फ एक चुनाव का लोकतंत्र ही बन के रह गया है। हर वर्ष कहीं ना कहीं चुनाव होते रहते हैं और चुनाव में बहुत सारे वादे किए जाते हैं, बहुत सारे घोषणा पत्र किए जाते हैं, लेकिन उन घोषणा पत्रों से क्या हो रहा है? क्या आपको क्या लग रहा है, क्या कोई संभावना है कभी भविष्य की या कुछ भी नहीं है?
मैं सोचता हूँ ये बहुत बड़ा प्रश्न आपने किया। हम लोग तो हमेशा ही साल के बारह महीने Election मोड में रहते हैं और Election मोड का मतलब है आचार संहिता लग जाती है, काम बंद हो जाता है। ये हो रहा है, क्या हम इसको चेंज नहीं कर सकते हैं? मैं सोचता हूँ हमारे पॉलिटिकल लीडरशिप को इसमें फ़ायदा है, देसी एडवांटेज, इसमें फ़ायदा उनको नज़र आता है कि ये माहौल बनाए रखिए। कोशिश बातें चलती है, अभी भी बात चली थी कि साहब एक साथ Election हो और ये कुछ हो, लेकिन बन नहीं रहा है क्योंकि उनको पॉलिटिशियन को इसमें प्रेजेंट सिस्टम में ज़्यादा फ़ायदा है। काम करने की ज़रूरत नहीं, Election होगा, नारे लगेंगे, भाषण होंगे और चल जाता है। मैं आपको बातें कहना चाहूँगा, अमेरिका है, अमेरिका दुनिया की सबसे बड़ी Democracey है।
जी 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 हाँ।
कल खुदा न खास्ता वहाँ का एक प्रेसिडेंट की डेथ हो जाती है, तो Election नहीं होगा, वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट बन जाए। मान लीजिए वाइस प्रेसिडेंट की भी डेथ हो गई तो सुप्रीम कोर्ट का जज, चीफ जज वह प्रेसिडेंट बन जाएगा। Election तो पाँच चार साल के बाद ही होगा। क्या हम ऐसी व्यवस्था यहाँ नहीं कर सकते? तो ये तो सोचने की बात है। और ये इसलिए नहीं कर पाते कि हमारी जो जनता है वह अधिकांश जनता अनपढ़ है, अशिक्षित है, वह सुबह कमाती है, शाम को खाती है, उनको इन बातों की चिंता नहीं है और यही लोग वोट देते हैं। तो पॉलिटिशियन को तो ये जो सिस्टम चला आ रहा है उसको बनाए रखने में ही ज़्यादा फायदा है।
तो डॉक्टर साहब, इसका मतलब है कि अगर ये जो हमारे नेता हैं, तथाकथित नेता हैं, जो कहते हैं कि हम दृष्टि दिखाते हैं, दूरदर्शिता दूरदर्शिता दिखाते हैं, ये इसी तरह के छलते रहेंगे, सारी जनता को छलते रहेंगे। क्या कोई मॉडल है, क्या कोई बात है, या कोई किसी तरह कुछ परिवर्तन हो सकता है?
मैं सोचता हूँ साहब कि मैं विश्वास करता हूँ कि परिवर्तन हो सकता है, संभव है। मैंने जो भी काम किया पिछले कुछ सालों के अंदर, उसे लगा कि यदि कोशिश की जाए, एक माहौल बनाया जाए तो हो सकता है। क्यों अच्छे पॉलिटिशियन भी हैं, अच्छे पॉलिटिशियन भी हैं, उनके दिमाग में बात बैठाने की ज़रूरत है।
जी।
यदि बात बैठ जाती है उनके दिमाग में तो मैं सोचता हूँ ये देश में एक जनरेशन के अंदर, एक जनरेशन में पच्चीस साल होते हैं, पच्चीस साल में ये कंट्री बहुत ज़्यादा आगे बढ़ सकता है। कारण है कि सिर्फ कोशिश करनी पड़ेगी। और पॉलिटिशियन को देखिए, लाना तो पॉलिटिशियन को ही पड़ेगा क्योंकि Democrasey है, उसको ही लाना पड़ेगा, उसको समझाना पड़ेगा और अपन समझा सकते हैं। क्योंकि जब यहाँ के नागरिक जागरूक हो जाएंगे, उनको जागरूक करने की ज़रूरत है मेरे हिसाब से। इसलिए मैं करीब डेढ़ साल से इसमें काम कर रहा था।
डॉक्टर साहब, वो मॉडल क्या है जो आपने बनाया है, जिसको बिल गेट्स तक ने सराहना की है उसकी, आखिर वो मॉडल है क्या?
ये मॉडल है साहब कि मैं आज से करीब डेढ़ साल पहले की बात होगी, मैं स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर मुझे बुलाया गया था, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में एक है, जो सिलिकॉन वैली के अंदर है, जिनके बारे में अपन बात करते हैं। तो वहाँ मेरा लेक्चर पैनल डिस्कशन में बोल रहा था। पैनल डिस्कशन के बाद एक प्रोफेसर ने मुझे क्वेश्चन पूछा कि डॉक्टर कोठारी, ये सिलिकॉन वैली के का हार्ट है स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी, और सिलिकॉन वैली की ग्रोथ में 15 to 20 percent growth due to Indians. He made it very clear कि I am talking Indians की बात कर रहा हूँ मैं, बांग्लादेशी, पाकिस्तानी, इनकी बात नहीं कर रहा हूँ। इंडियंस का ग्रोथ 15 से 20 परसेंट रहा की ग्रोथ का कारण रहा है सिलिकॉन वैली का, और they make hardly one percent of the population.
जब india में आप क्या कर रहे हो? He asked me this question. मैंने सोचा मैं यदि कहूँगा हमारे प्राइम मिनिस्टर ऐसे हैं वैसे हैं तो मैं फंस जाऊँगा, क्यों मैं जानता हूँ कहेंगे आपके Democrasey आप वोट चेंज क्यों नहीं करते हो। तो मैंने कहा, मैं बहुत घबरा सा गया था, मैंने कहा जवाब देने में मैंने बहाना बनाया कि साहब ये लंबा क्वेश्चन है, अपन टी टाइम पे बात करेंगे। जब टी टाइम की आया मैं वहाँ से भग गया। I will tell you very frankly, मैं वहाँ से चला गया क्यों मेरे पास आंसर नहीं था। जब मैंने सोचा कि यार बात किया, फिर मैंने दू-, दूसरे देशों की स्टडी की। चाइना जो हमसे पीछे था, 71 में चाइना हमसे बहुत पीछे था। अभी मैं चाइना आके आया हूँ, एक महीने पहले मैं चाइना में था, मेरा लेक्चर भी था वहाँ पे। तो हम लोग देखा इन्होंने क्या किया, क्या जादू किया। उन्होंने एक बात की, उन्होंने अपने ह्यूमन रिसोर्सेज का, मानव सं-, संसाधन का विकास किया। हमने मानव संसाधन का विकास नहीं किया। जो मेरा मॉडल है H D plus, human development plus का मतलब और भी चीज़ें आप सम्मिलित कर सकते हैं। इनको आप लेके आए करें, ह्यूमन डेवलपमेंट की बात करें, जो अमर्त्य सेन बात करता है कैपेबिलिटीज़ की, कैपेबिलिटीज़ बढ़ाइए लोगों की। जिस दिन उनकी कैपेबिलिटीज़ बढ़ जाएगी वह पॉलिटिशियन को भी चैलेंज करेंगे, खुद की प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी और उनका विकास होगा। तो ये जो मॉडल है इसके अंदर एच डी प्लस के अंदर मैं एजुकेशन, हेल्थ, सैनिटेशन, जेंडर, इनकी बातें करता हूँ, पॉपुलेशन स्टेबलाइजेशन की बात करता हूँ। और इसको ये बातें सभी कर रहे हैं, ये मैं कोई नई बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन इसको कैसे इम्प्लीमेंट किया जाए यही इस मॉडल की खासियत है।
डॉक्टर साहब, ये जो हिंदू मुसलमान की बात की जाती है, मैं यहाँ हिंदू मुसलमान के विकास की बात कर रहा हूँ। मैं आपके मॉडल में जो आपने चार्ट बनाया है उसमें देखता हूँ कि कई मुस्लिम देश अचानक हमसे आगे हो गए, इसका क्या कारण है?
देखिए, मुसलमान इस आपने बिल्कुल कहा, केवल एक कंट्री को छोड़ के दुनिया के अंदर, केवल एक मुस्लिम कंट्री को छोड़ के, सऊदी अरेबिया को छोड़ के, जितने भी मुस्लिम कंट्री है उनकी स्थिति india से बेहतर है। और अपना जो पड़ोसी बांग्लादेश अपने साथ सामने है वह हमसे आगे है। कारण क्या, उन्होंने कुछ ऐसी चीज़ें की जो हमने अभी तक नहीं की। एक तो उन्होंने जनसंख्या को कंट्रोल किया, जनसंख्या को कंट्रोल किया और एजुकेशन को बढ़ाया। हम दोनों चीज़ों में फेल हो गए। नहीं तो जनसंख्या को कंट्रोल किया। यदि आज संजय गांधी यदि जिंदा रहते, अनफॉर्चुनेटली उनकी डेथ हो गई, मैं आपको निश्चित रूप से कह रहा हूँ, यदि संजय गांधी जिंदा रहते तो ये देश चाइना से कई गुना आगे जा चुका होता। संजय गांधी ने क्या कहा था, पांच चीज़ें तो बोली थी, यदि आपको याद होगा। एजुकेशन के बारे में बात की थी, जनसंख्या कंट्रोल के बारे में बात की थी, पेड़ लगाने की बात की थी, याद है, तीन चार चीज़ें, स्लम्स हटाने की बात की थी। तो यही बातें जरूरी है। उन्होंने जनसंख्या पे कंट्रोल किया। आज बांग्लादेश जो कि मुस्लिम कंट्री है, उसकी टोटल फर्टिलिटी रेट हिंदुस्तान की टोटल फर्टिलिटी रेट के बराबर या उससे कम है। वो सबसे गरीब कंट्री है।
सबसे
बांग्लादेश गरीब कंट्रीज में आता है। इस तरह इंडोनेशिया है, इंडोनेशिया हमसे कहीं आगे, जो मॉडल मैं बताता हूँ मैं आपको, ये सब इजिप्ट है, ये सब मुस्लिम कंट्रीज हैं, आगे जा चुके हैं। तो हिंदू मुसलमान का एक बहाना बना लेते अपन लोग, ऐसी कोई बात नहीं, कर सकते हैं अपन करना चाहे तो।
डॉक्टर साहब, आप बहुत आशान्वित हैं, लेकिन क्या आपको लगता है कि इस माहौल में भी हम कुछ उम्मीद कर सकते हैं? हमारी नई पीढ़ी जो बिल्कुल इस समय निराश हो चुकी है और अराजकता की स्थिति में पहुंच चुकी है, वो उसको, उसके लिए कोई आशा की किरण है या दिख रही है आपको?
अराजकता तो आपने बहुत अच्छा शब्द यूज़ किया। कंट्री की हालत बहुत ख़राब है। आप देखते नहीं, मराठा आंदोलन, जाट आंदोलन, पटेल आंदोलन, गुजर आंदोलन, rajasthan के अंदर गुजर आंदोलन, ये है क्या? क्या गुजर कोई गरीब कम्युनिटी है? पटेल क्या कोई गरीब कम्युनिटी है? मराठा कोई गरीब कम्युनिटी है? नहीं है। लेकिन एक माहौल ऐसा बन गया है कि अराजकता फैलती जा रही है यूथ के अंदर कि उनको नौकरी नहीं उनके पास। जब नौकरी नहीं है, क्यों ना आप उनको बनाए ही नहीं ना, उनको प्रोडक्टिविटी बढ़ाई नहीं, उनको कौन नौकरी पर रखेगा? यदि आपके पास इंडस्ट्री है, मैं इंजीनियरिंग की डिग्री लेके आता हूँ, आप देखेंगे भैया मैं इसको एक लाख रुपया दे रहा हूँ तो कम से कम दो लाख मुझे कमा के देगा। ये ऐसा हो नहीं रहा है। और हमारी एजुकेशन से अब ये हम बिल्कुल ही डिफ़िकल्ट सिचुएशन में घुस चुके हैं, बड़ी मुश्किल से निकलना। तो स्टार्ट कीजिए आप ह्यूमन डेवलपमेंट का और साथ में जॉब्स को बढ़ाइए। बाहर से चीज़ें क्यों मंगाते हैं आप? अभी डोनाल्ड ट्रंप क्या कर रहा है, चाइना पे चीज़ों पे रोक लगा दी, क्यों रोक लगा रखी? वह चाहता है उसकी खुद की इंडस्ट्री। हमारे यहाँ क्या हो रहा है, हम बाहर से चीज़ें मंगा रहे हैं। आपका डॉलर की कीमत कम होने का कारण ये मत समझिएगा कि हमारा पेट्रोल के की कीमतें बढ़ गई। सबसे बड़ी हम एक्सपोर्ट कम कर रहे हैं, इंपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं और इसलिए डॉलर की कीमत भी कम हो रही है। तो क्यों नहीं हिंदुस्तान की इंडस्ट्री को डेवलपमेंट की बात करें और साथ में ह्यूमन डेवलपमेंट की बात करें, जिससे क्या होगा, नौकरी भी मिलेगी और धीरे धीरे टाइम लगेगा, लेकिन यूथ चाहता है कि हिंदुस्तान में चेंज आए, वह तैयार है इसके लिए। तो कोशिश है अब एक माहौल बनाएं और माहौल बनाने से ये काम बन सकता है। और कुछ पॉलिटिशियन अच्छे हैं हमारे यहाँ पर, मैं ये नहीं कहता हमारे यहाँ नहीं है, उनको मोटिवेट करने की ज़रूरत है, उसमें आप सब लोगों का सहयोग की ज़रूरत है।
दोस्तों, डॉक्टर कोठारी बिल्कुल सही कहते हैं कि उम्मीद है, उम्मीद की किरणें हैं, लेकिन एक माहौल बनाने की ज़रूरत है। और हम उम्मीद करते हैं कि डॉक्टर कोठारी की बात सुनकर हमारे जो नेता, जो बिल्कुल एक तरह से जिनके कान पर जूं भी नहीं रेंगती है, जो सिर्फ सिर्फ चुनाव में वोट लेने की बात करते हैं। ईश्वर उनको भी सद्बुद्धि देगा और हम तो यही कहेंगे कि आने वाली पीढ़ी के लिए वो आशान्वित रहे। और डॉक्टर कोठारी की महत्वपूर्ण बात सुन के ये साफ समझ में आता है कि कौन कहता है कि आसमां में छेद हो नहीं सकता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। डॉक्टर कोठारी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।